Hello everyone, welcome to Naukri Aspirant. उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम आपके लिए SSC GD Constable की ब्रह्मास्त्र सीरीज लेकर आए हुए हैं। इस क्लास में हम जीके और जीएस के 2500 प्लस क्वेश्चन की यहाँ पर तैयारी करवाएंगे। यहाँ पर हम आपके साथ पिछली परीक्षा में पूछे गए एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। पीडीएफ और नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट www.naukriaspirant.com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। दोस्तों, दो बजे की क्लास हमारे नहीं हो पाई क्योंकि उसमें कुछ टेक्निकल इशू आ गया था, तो इसलिए हमारी वो क्लास नहीं हो पाई। आप हमारे सोशल प्लेटफॉर्म के साथ भी जुड़ सकते हैं, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो फटाफट से वीडियो को शेयर करके हमारे साथ जुड़ जाइए, फिर हम इस धमाकेदार सीरीज की शुरुआत करते हैं। तो चलिए हमारे पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। करो या मरो, भारत के किस प्रसिद्ध आंदोलन का नारा है? करो या मरो, बताइए किसका है? भारत छोड़ो आंदोलन, सविज्ञान अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, रोलट आंदोलन। तो करो या मरो किसका आंदोलन है? तो वेरी गुड, तो हमारा सही जवाब क्या होगा? भारत छोड़ो, भारत छोड़ो आंदोलन। और यह नारा किसने दिया था ये पूछे तो महात्मा एम के गांधी, महात्मा गांधी ने दिया था। और कब आया था भारत छोड़ो आंदोलन, आया कब था ये पूछे तो 1942 में आया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। यूनेस्को की विश्व सूची में पहला स्थान बनाने वाला भारतीय शहर कौन सा है? तो बताइए कौन सा है? भुवनेश्वर, इंदौर, बेंगलुरु, अहमदाबाद। यूनेस्को की विश्व विरासत में, विश्व विरासत सूची में पहला स्थान कौन सा भारतीय शहर है? भुवनेश्वर, इंदौर, बेंगलुरु, अहमदाबाद। बताइए तो हमारा सही जवाब क्या होगा? अहमदाबाद। 2017 में बनाया था और भारत का पहला शहर है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। डोडा बेट्टा किस पर्वत श्रृंखला का सर्वोच्च शिखर है? विंध्य, अरावली, सतपुड़ा, नीलगिरी। किस पर्वत श्रृंखला का सर्वोच्च शिखर है? सबसे ऊंची चोटी है, तो किस पर्वत की है ये? तो हमारा सही जवाब बताइए कमेंट करके। वेरी गुड, तो किसकी है? नीलगिरी की है। और नीलगिरी की पहाड़ियाँ कहाँ पाई जाती है? नीलगिरी पर्वत तमिलनाडु में है, तमिलनाडु के अंदर है। और यह नील डोडा बेट्टा नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में इन चारों में से कौन सी बात सही है? तो बताइए। इसमें दस सदस्य शामिल हैं। इसकी शक्तियाँ केवल प्रकृति के अनुशंसात्मक होती है। मुख्य मुंबई इसके मुख्यालय के रूप में कार्य करती है। इसके अध्यक्ष को सर्वोच्च न्यायालय में आसीन न्यायाधीश होना चाहिए। बताइए। तो हमारा सही जवाब कौन सा होगा? इन चारों में से कौन सा सही है? वेरी गुड, कमेंट करके बताइए। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, इसकी शक्तियाँ केवल प्रकृति में अनुशंसात्मक है। इसमें दस सदस्य नहीं होते, इसमें सात सदस्य होते हैं, छः प्लस में वन, यानी कि एक मुख्य होता है और छः इसके सदस्य होते हैं। और इसका मुख्यालय मुंबई में नहीं है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दिल्ली में है। कहाँ पर है? दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके अध्यक्ष, जो मैं एक बता रही हूँ ना, एक मुख्य अध्यक्ष होता है, वो सर्वोच्च न्यायालय में आसीन पद पर नहीं होता, सेवानिवृत्त, यानी कि वो पहले रह चुका है, फिर बाद में उस पद से सेवानिवृत्त हो चुका है, वो इसका सदस्य होता है। तो इसमें सात सदस्य होते हैं, हेडक्वार्टर मुंबई में है, और जो इसका मुख्य अध्यक्ष होता है वो सर्वोच्च न्यायालय में सेवानिवृत्त पद पर रह चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट किस देश में स्थित है? King Khalid International Airport, Syria, Iraq, Bahrain, Saudi Arab. तो किस देश में है? हमारा सही जवाब क्या होगा? वेरी गुड, कमेंट करके बताओ। सऊदी अरब। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस देश में जीवन स्तर पर प्रतिनिधित्व करने के लिए निम्न में से कौन सा मापदंड है? औद्योगिक विकास, गरीबी अनुपात, राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय। जीवन स्तर का प्रतिनिधित्व करने के लिए कौन सा मापदंड? तो कौन सा आएगा? हमारा सही जवाब क्या होगा? वेरी गुड, कमेंट करके बताओ। तो हमारा सही जवाब होगा प्रति व्यक्ति आय। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों वीडियो को फटाफट शेयर कर दे और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो। तो देशों के बीच तेजी से एकीकरण के रूप में क्या जाना जाता है? वैश्वीकरण, उदारीकरण, आधुनिकीकरण, निजीकरण। बताइए, फटाफट जवाब दीजिए इसका। तो देशों के बीच तेजी से एकीकरण के रूप में क्या जाना जाता है? तो हमारा सही जवाब होगा वैश्वीकरण जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। डबल फॉल्ट शब्द का प्रयोग किया जाता है, तो डबल फॉल्ट शब्द का प्रयोग किसमें किया जाता है? वॉलीबॉल में, टेनिस में, स्कूनर में, कबड्डी में। तो बताइए हमारा सही जवाब क्या होगा? किसमें किया जाता है डबल फॉल्ट का प्रयोग? तो टेनिस में डबल फॉल्ट का प्रयोग किया जाता है। डबल फॉल्ट का मतलब होता है कि लगातार दो गलती। चलिए आगे बढ़ते हैं।
निम्न में से क्या व्यापक रूप में ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है? ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है, यह संपीड़ित प्राकृतिक गैस का एक प्रमुख घटक है। प्रोपेन, ऑक्टेन, मीथेन, ब्यूटेन। तो बताइए कौन सा घटक है ईंधन के रूप में उसका प्रयोग भी किया जाता है और प्राकृतिक गैस का एक प्रमुख घटक है। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा, कमेंट करके जल्दी से बताओ फटाफट। तो क्या होगा? Option C methane, methane C H four. चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस उत्पाद को भारत का पहला भौगोलिक संकेतक जीआई टैग प्राप्त हुआ है? मिजो मिर्च, रतलामी सेस, जोहा चावल, दार्जिलिंग चाय। तो पहला जीआई टैग, अब तो काफ़ी मिल चुके हैं, पर पहला बताना हमें। तो पहला जीआई टैग मिला है दार्जिलिंग चाय को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं तो आप हमारी website W W dot Naukri aspirant dot com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। यह हमारी वेबसाइट का लोगो है। यहाँ पर आप upcoming exam for example G T, C TET, H TET आदि की तैयारी आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको state wise, subject wise quiz और एमसीक्यू यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ पर आप हर सब्जेक्ट के एमसीक्यू यहाँ से ले सकते हैं। स्टेट वाइज एग्जाम की तैयारी भी आप यहाँ से कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। 1526 में बाबर ने इब्राहिम लोदी को कहाँ हराया था? हल्दीघाटी, कालिंजर, चौसा, पानीपत। तो कहाँ पर हराया था? हमारा सही जवाब क्या होगा? 1526 की लड़ाई फेमस लड़ाई है, वेरी गुड, बताइए। तो कहाँ हराया था? पानीपत में। यानी कि पानीपत की प्रथम लड़ाई कब हुई थी? 1526 में हुई थी। किस किस के बीच में? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। और विजय किसकी हुई थी? बाबर की इसमें विजय हुई थी। और पानीपत का दूसरा युद्ध, पानीपत का दूसरा युद्ध पूछे तो सेकंड, सेकंड कब हुआ था ये पूछे तो कब हुआ था? 1556 में। और किस किस के बीच में हुआ था? हेमू वर्सेस अकबर के बीच में। किस किस के बीच में था? अकबर और हेमू के बीच में हुआ था और इसमें अकबर की जीत हुई थी। थर्ड कब हुआ था? तीन हुए थे ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड। पहला हुआ था 1526 में, दूसरा हुआ था 1556 में और तीसरा हुआ था 1561 में। और ये किस किस के बीच में था? अफगान और मराठों के बीच में हुआ था और जिसमें मराठों की हार हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नागर शैली वास्तुकला का वह मंदिर कौन सा है जो कामुक मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है? तो खजुराहो, सोमनाथ, हम्पी, मीनाक्षी। तो कौन सा मंदिर है बताइए?
तो नागर शैली की वास्तुकला का मंदिर वो कौन सा है? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? खजुराहो मंदिर। और खजुराहो मंदिर कहाँ पर है ये पूछे तो मध्य प्रदेश में है। उसका निर्माण किसने किया था? चंदेल शासक ने इसका निर्माण किया था। आगे बढ़ते हैं, ये क्लास हमारी नहीं हो पाई, चलिए आगे देखते हैं। दक्षिण अफ्रीका के शीतोष्ण घास के मैदान को क्या कहा जाता है? डाउन्स, पेरिज, पंपास, वेल्ड। तो बताइए दक्षिण अफ्रीका के घास के मैदान को डाउन्स, पेरिज, पंपास, वेल्ड। तो दक्षिण अफ्रीका के घास के मैदान को क्या कहा जाता है? कमेंट करके बताइए। वेरी गुड वेरी गुड। तो वेल्ड कहा जाता है दक्षिण अफ्रीका की। और डाउन्स ऑस्ट्रेलिया, डाउन्स कहाँ का है? ऑस्ट्रेलिया में है। पेरिज है यूएसए में। और पंपास कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका। वेल्ड है दक्षिण अफ्रीका में, पंपास दक्षिण अमेरिका में, पेरिज यूएसए में और डाउन्स है ऑस्ट्रेलिया में। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसे पुरुष खिलाड़ी श्रेणी में प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड 2022 दिया गया है? अनिर्बान चटर्जी, विनेश फोगाट, दुती चंद, मैक्स वेरस्टेपन। बताइए तो किसको दिया गया है? हमारा सही जवाब होगा मैक्स वेरस्टेपन को दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। शब्द उत्परिवर्तन मुख्य रूप से संदर्भित करता है अनुवांशिक प्रवास, अनुवांशिक रेखा, अनुवांशिक सुधार, अनुवांशिक अशुद्धि। तो किसके लिए है ये शब्द? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? वेरी गुड, कमेंट करके बताओ। तो हमारा सही जवाब होगा अनुवांशिक अशुद्धि के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अनुवांशिक अशुद्धि क्या होती है? जब कोई जीन डीएनए में कोई स्थायी परिवर्तन होता है, कोई या मान लो डीएनए मान लो डीएनए में कोई बदलाव होता है ना, उसको उत्परिवर्तन कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस देश ने पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 जीता था? दक्षिण कोरिया, भारत, मलेशिया, पाकिस्तान। तो किस जीत किस देश ने जीता? तो हमारा सही जवाब होगा दक्षिण कोरिया। किसने जीता था? दक्षिण कोरिया ने जीता था। और किस देश को हराकर जीता ये पूछे तो मलेशिया को हराकर जीता था। और भारत कौन से स्थान पर आता ये पूछे तो ये फर्स्ट है, मलेशिया को हराकर जीता और भारत है थर्ड, कांस्य पदक मिला था। आगे बढ़ते हैं। पंचायती राज संस्थान अस्तित्व में आए, ये इंपॉर्टेंट है पंचायती राज का, बताइए।
क्या होगा? पंचायती राज संस्थान अस्तित्व में आए कौन से संविधान संशोधन से रिलेटेड है? बयालीसवें, तैतालीसवें, छियासीवें, सतासीवें, तिरसठ, चौसठ, तिहत्तर, चौहत्तर, बताइए। तो पंचायती राज संस्थान किससे रिलेटेड है? तिहत्तर और सेवेंटी फोर, चौहत्तरवें संशोधन से रिलेटेड है। पंचायती राज संस्थान कब आया था ये पूछे तो उन्नीस सौ बानवे में तो पारित हुआ था ये, और उन्नीस सौ तिरानवे में ये लागू हुआ। उन्नीस सौ बानवे में तो इसको पारित किया गया और उन्नीस सौ तिरानवे में ये लागू हुआ था राज्यों पर। मैं इसकी डिटेल यहाँ पर बता देती हूँ, वहाँ पर जगह नहीं है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायत, किससे? पंचायत से रिलेटेड है तिहत्तरवा। और चौहत्तरवा किससे रिलेटेड है? नगर पालिका, यानी कि ये गांव से है और ये शहरों से, नगर पालिका से रिलेटेड है ये। तिहत्तरवा संविधान संशोधन में उनतीस विषय हैं और इसमें अठारह विषय हैं। यह तिहत्तरवा संविधान संशोधन कौन सी अनुसूची में आता है? यह ग्यारहवीं अनुसूची में आता है और चौहत्तरवा आता है बारहवीं अनुसूची में, ठीक है। और इसमें अठारह विषय बता दिए, इसमें कितने विषय हैं? उनतीस विषय हैं। चलिए देखते हैं। आयुषियन दस्तावेज में वनस्पतियों और जीवों की लुप्तप्राय प्रजातियों की सूची है। तो आयुषियन में जो लुप्तप्राय प्रजाति होती है उसको कौन सी सूची में रखा जाता है? नीली, हरी, लाल, काली। तो कौन सी सूची में रख, रखा जाता है बताइए? जो लुप्त हो गई है तो उनको डेंजर जोन में रखा जाता है, तो लाल सूची में रखा जाता है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने अदालत में सिजदा, साष्टांग प्रणाम और पैबोस राजा के पैर चुंबन की प्रथा शुरू की थी? बताइए। सिजदा प्रणाली किसने शुरू की बताइए? अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, गयासुद्दीन बलबन। तो किसने शुरू की थी? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? गयासुद्दीन बलबन ने सिजदा और पैबोस प्रथा शुरू की थी। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा बांग्लादेश में स्थापित एक सूक्ष्म वित्त संगठन और सामुदायिक विकास बैंक है जो संपार्श्विक की आवश्यकता के बिना छोटे से छोटा ऋण देता है? तो कौन सा ऋण देता है छोटे से छोटा ऋण? तो हमारा सही जवाब होगा रिजर्व बैंक, फेडरल बैंक, सहकारी बैंक, ग्रामीण बैंक। तो बताइए कौन सा होगा?
तो हमारा सही जवाब क्या होगा? कौन देता है? ग्रामीण बैंक। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा 2030 तक प्राप्त करने के लिए लक्षित एक सतत विकास लक्ष्य नहीं है? कौन सा लक्ष्य नहीं है? लिंग समानुपात, शून्य भूख, अच्छा स्वास्थ्य और कल्याण, अंतरिक्ष अनुसंधान। तो कौन सा लक्ष्य नहीं है सतत विकास के लिए? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? वेरी गुड, बताइए। अंतरिक्ष अनुसंधान नहीं है। आगे बढ़ते हैं। हवा की नमी को क्या मापता है? हाइग्रोमीटर, माइक्रोमीटर, थर्मोमीटर, हाइड्रोमीटर। तो हवा की नमी को किसमें मापा जाता है? हाइग्रोमीटर में। आगे बढ़ते हैं। किस घरेलू कचरे में पुनरावृत्ति की एक उत्कृष्ट क्षमता है? चारों में से बताइए। सब्जी उच्छिष्ट, धातु, प्लास्टिक, रबड़। यानी कि किस कचरे को दोबारा से उपयोग में लाया जा सकता है, यानी कि उसका पुनरावृत्ति हो सकती है। बताइए। जल्दी से गल जाता है। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? सब्जी उच्छिष्ट। आगे बढ़ते हैं। विश्व ऊर्जा दृष्टिकोण किसके द्वारा जारी किया गया है? अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा न्यायिक न्यायाधिकरण, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी, विश्व आर्थिक मंच, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा संगठन। तो किसके द्वारा किया गया है बताइए। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? वेरी गुड, बताइए। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी। आगे बढ़ते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में मुसलमानों का कुल प्रतिशत है। वेरी गुड, बताइए। बताइए हमारा सही जवाब क्या होगा? हमारा सही जवाब है चौदह पॉइंट दो प्रतिशत। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। पीडीएफ और नोट्स के लिए आप हमारी website W W dot Naukri dot com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। Thanks for watching, bye bye.